आज हम क्या करेंगे इसकी जो next exercise 5.2 वो हम करेंगे उससे पहले हम लोग क्या कुछ सिखेंगे कि 5.2 की जो questions कि किस according आएंगे वो सब हम इसमें पहले थोड़ा introduction जो हमको पहले सिखेंगे सो 5.2 में हमारे पास जो questions आएंगे वो आएंगे circle graph पे या फिर pie chart पे किस पे आएंगे circle graph पे pie chart पे अपने चोटी classes में भी यह बार graph डबल बार graph तो कर रखाते लेकिन जो pie chart है वो हम इस class में इसके study करेंगे circle graph बोलते हैं इसको pie chart बोलते हैं यह अक्चल में होता क्या है यह क् रहे ह जवके जाए कि हमें इस टाइप से क्या होता है anton會 circle गेवन होता है यह हमें तु टाइपी questions इसमें आते हैं एक तो हमें गिवन होता हैं और हमें question solve करनी होते हैं यह value find करनी होती है 2 हमें draw करना होता है एकर पेजिऔशन करेंगे यह सबसे पैले जासे हम इसकी example करेंग इस तरीके से इसमें sleeping का, homework का, others play, school, एक बच्चे का पूरा क्या है? एक schedule है, पुरे डे का, यानि 8 hours वो sleep करता है, 4 hours वो homework करता है, 3 hours वो other work करता है, 3 hours वो play करता है और 6 hours वो क्या करता है, school जाता है, तो यह क्या है, उसका पूरा एक complete schedule है, जो इसको हमने pie chart में describe कर रख है, अब हम इससे क्या करते हैं, इसकी questions जो होते हैं, वो इसको solve करते हैं, एक चीज़ याद रखना, जिससे ही अपका पूरा circle होता है, यह पूरा 360 डेगरी का होता है, इत जिससे क्या की जिकाकि एसने, इसको questions थे अगर हमने sleeping के अगर अपने पर्ट देखना है, कि इस पूरे का कितना पार्ट है, वो sleep करता है, यह तो उसका क्या हो गया, 8 hours जिससे का sleeping का हो गया, अगर अपने को find करना है कि इस पूरे pie chart का वो कितना पार्ट कितना हिसा हो यानि कि one third part वो क्या करता है? flipping करता है इस तरीके से इसका school का होगे six hours यानि कि one fourth part जो हो पूरा day का हो क्या करता है? school जाता है okay students उसके बाद ये तो आपका था कि एक आपको pie chart गेवन होगा उसमें से अपने को questions के answer find करने होगे तो आपको क्या करना है, जितना पार्ट उसका गिवन होता है, जितना जो भी गिवन होता है, उसको आप डिवाइड करोगे, उसके होल पार्ट से, जैसे हमारे पर 24 आर्स पूरे डेस की तो हमने 8 आर्स को डिवाइड कर दिया, तो उसका पार्ट आ गया, अब हमें क्या होता ह ECHEKIND PIE CHART DRAW करने होते हैं canada pie chart draw हमें टेबल गीवन होगा उसके help से हमें ज्या करना होगा Apache Charts ड्रोग करने होगा उसके बस सी आपको च्छोटा सा पको टेबल कि होगा है प्रेसैंने उप स्प्रेफरिंग्ट प्रेफर करते हैं अभी हम सिर्फ डिस्कस कर रहे हैं इसके कोशन सॉल्व करेंगे तब आपको पूरा डिप्रिसम जाएंगे हमारा 60 दी करीका होता है तो हम इसको क्या करेंगे डिगरीज में कनवर्ड करेंगे इसके लिए हमें एक टेबल बनानी पड़ेगी। इसमें देखो हमने जैसे ये किया या या का फ्लेवर का है इस स्टूरें इन परसंट प्रेफरिंग दा फ्लेवर यह हमने जो हमें कोशन में गिवन था वो डारेक्ट हमाल पास तू कॉलम से उसके बाद हम क्या करेंगे इनका फ्रेक्शन करेंगे क्या फ्रेक्शन करेंगे अब फिफ्टी परसंट क्या करते हैं प्रेफर करते हैं इसक 1 x यानिके आधी बच्चे जो किया करते हैं इसको परसंद करते हैं यानिकर यह हमारा पार्ट में आगया उसके बाद वैनिला का निकालेंगी तो 1 4 अधर फ्लियावर का निकालेंगी तो 1 4 हो गया ठीक है टोटल यह 100 पनाते हैं 50 50 प्लस 25 प्लस 25 उसके बाद हम क्या करेंगे इन फ्रैक्शन जब हमने क्या करना है पाइचाट ड्रो करना है तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे 360 से मल्टिप्लाई करेंगे इनके पार्स को तो जैसे हमने 1 बाइ 2 को क्या किया 360 से मल्टिप्लाई किया तो यह आपका 180 उसके तो इसको प्याइनल और इसको क्या करेंगी इसके ड्रोग करें गर तो उसके सबसे पहले रहाख fent करेंगे से शर्कल रोग करने के बाद आपका 180 ही पीर जयें है फिर हम जैसे यह наг Soo रहा तक है यह आपका एक example था जिसको मैंने सिर्फ समझाया है अब हम इसका क्या करेंगे question solve करेंगे चले हम start करते हैं इसका first question A survey was made to find the type of music that a certain group of young people like in a city की एक survey में पाया गया की music को पसंद चो करने वाले लोग थे एक society में people like in a city एक city में थे adjoining the pie chart आपको इस तरीके से गेवन है यह आपको इस तरह के से खिवन है यारी कि 20% जो लोग है वो क्या करते है semi classical music को प्राफ करते है 10% classical करते हैं fog करते 30% and light करते है 40% okay so यह आपको इतना समझ में आ गया अब हम क्या करना इसके questions के answer देने है so हमने क्या किया पहले इसका जो pie chart है वह मैंने ड्रोग कर दिया 40% light semi classical 20 यह 10 और यह 30 okay अब हम इसके क्या करेंगे questions के answer करेंगे उसके लिए देखिए from this pie chart answer the following first is if 20 people like classical music classical music 20 जो लोग है वो परसान नहीं है सिरफ simple लाइब 20 people like करते हैं तो how many young people were surveyed तो कितने young people हुए यहनी कि 20 people जो है वो like करते हैं classical music को तो हमें 20 people है तो part find करना है so हमें क्या find करना है total young people कितने हैं ठीक है how many young people were surveyed कितने young people जो है वो surveyed की हुए अब देखो उसने काया कि 20 people like करते हैं कितने people like करते हैं 20 तो हमारे पास क्या है हम लोग क्या write करेंगे number of people who like classical music कितने people जो है वो like करते हैं वो कितने करते हैं 10% कितने 10% करते हैं कि ten percent represent करते हैं 20 people कo यानि कि ten percent है कि ही फो twenty people like करते हैं अब हमें यह पर्सेंडेज में Lorenz उसने वे और वह यह जो है भी यह हैं जो है वो like करते हैं अब हमें क्या करना है total fine करें है वे total कितनी है यानि कि सभी जितने इवी cancer TWO Sभी कितनी है तो ten percent क्या है किए से अगर हमें देखना है तो 100% देखना है तो 10% रिप्रसेंट करता है 20 पिपल्स को तो 100% किसको रिप्रसेंट करेगा 20 इंटू 100 डिवाइड बाइ 10 समझ में आया 10% क्लासिकल म्यूजिक को लाइक करते हैं और 10% कितने जने है 20 लोग है तो अब अपने को क्या करना है जब देखो सिद्धी सी बाता है 100 का 10 परसेंट हो गया तो यानि कि 100 में से अगर 10 लोग करते हैं तो 20 लोग कितने मैं से करेंगे तो obviously 200 में से करेंगे तो यहा समझ में आया तो अब जैसे अगर अपने को इसका फाइंड करना है next question which type of music is liked by the maximum number of people कि सबसे ज़्यादा जो लोग है वो अपने करना है next question which type of music is liked by the maximum number of people कि सबसे ज़्यादा जो लोग है वो कौन से music के type को ज़्यादा पसंद करते हैं तो अगर हम pie chart की बात करें इसमें हमें दिख रहा है कितने लोग कर रही है देखो यहाँ यह 40 परसंट है यह 30 परसंट है यह 10 20 तो अगर अपने बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा परसंट इसकी है light की है तो आपका direct answer आएगा second क किया यहाँ लाइगा light light music को क्या करते है लोग prep करते है okay light music को क्या करते है उसके बाद हमारा है third part इसका third part में देखो if a cassette company were to make 100 series how many of each of would they make उसने बोला कि अगर cassette company क्या करते है 1000 series करते है बनाती है तो इज टाइप की कितनी बिनाने पड़ेगी total मतलब वो thousand करती है तो हर एक के कितनी बिनाने पड़ेगी अब हमें यहाँ पर क्या find करना पड़ेगा इसको इच का पार्ट करना पड़ेगा कि classical के लिए semi classical के लिए fog के लिए और light के लिए कितना करेगा अब देखो इसके लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले हम बात करते हैं क्लासिकल म्यूजिक की क्लासिकल म्यूजिक में क्या है आपका 10% है कितना है 10% और टोटल परसेंट है कितना है 100 टोटल सिडिस कितनी बना रहा है वो thousand तो यहां से क्या हो गया उसको कितनी बनानी पड़ेगी कितनी बनानी पड़ेगी, उसको 100 series बनानी पड़ेगी, कितनी बनानी पड़ेगी, 100 series, समझ में आया है, यहनी कि 10th percent था उसका of 10 total, यहनी कि उसके पास 2तल thousand series हैं, उसमें से वो बताने की परतीक की कितनी कितनी होगी, तो 10 percent इसके थो कितनी होगा hundred और अगर आपने बात करते हैं, फोक की, फोक में कितना है? 30, 30 by 100 into 1000, तो यह आपका क्या हो गया? 2 zeros cancel होगी, तो हमें, फोक की कितनी बनाने, उसको बनाने पड़ेगी? 300, और अगर हमें बात करते हैं, लाइट की, तो लाइट की कितनी आएगी? 40 by 100 into 1000, एक उलाइक आपका 400, और लास्ट में हमारा है, क्या है? सेमी क्लासिकल, सेमी क्लासिकल में कितनी बनाने पड़ेगी उसको? 20 by 100 into 1000, तो यह आपका कितना हो गया? 200 series, ओके? अब देको इसको आड़ कर लो, 100 plus 300 plus 400 plus 200, कितना हो गया? यह 400, 800 और यह 1000, टोटल कितनी series होगी? यह 1000 series होगी, आपको समझ में आ गया, सबसे पहले हमने क्या किया इसका 10% का निकाल लिया, यानि कि टोटल इसका 100% है, हमने इसको डिगरी में फाइंड नहीं करना, क्योंकि वो डिगरी हम तभी निकाला है, जब हम इसका ड्रोग करेंगी, सबसे पहले हमें क्या करना है, इ आपको समझ में आ गया, अब हम इसका करेंगे second question, a group of 360 people were asked to vote for their favorite season from the three seasons, rainy, winter and summer, एक 360 people का group था, यानि 60 लोग थे, उनमें से पूछा गया कि रेनी season, winter season, और summer season को कौन को डिग करता है, यानि उनके हमने total, उसको पाई चार्ट रो करना है, तो उसके बार हमें क्या गिवन है, summer season को कौन, number of votes, 90 लोग जो है, वो summer season को बसंद करते है, 120 वोट जो है, वो रेनी season को जाते है, और 150 वोट जाते है, winter season को, total हमारे पस कितने लोग है, 360 लोग है, ठीक है, so देखो इसमें, first question है, इसका, which season got the most votes, पहले हम इसका गया करते है, इसका, टेबल बनाते है, उसके इसके बाई चार्ट करना है, okay, so सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसका, पुरा टेबल बनाएंगे, तो उसके लिए जैसे मैंने आपको यह बना रहा है, total number of votes हमारे पास है, 90 प्लस 120 और 150, 360, यह आपको question में गिवन है, जो आपको question में गिवन है, उसके आपको टेबल ब so, इसमें देखो, हमारा, अगर हम इसका find करेंगे, summer का, तो हमारा क्या है, number of votes 90 जा रहे है, और total कितना पास है, total कितने लोग है, 360 और 90 वोट किसको गई है, summer season को, so यहां से अगर हम इसको solve करेंगे, तो यह आपका आएगा, 1 by 4, कितना आएगा, 1 by 4 आएगा, समझ में आया, उसके बाद एको, अगर हम इसका रहनी का निकालेंगे, तो 120 by 360, तो यह आपका आएगा, 1 by 3 आएगा, इसको कट करेंगे, 12 बंजर 12 और 12, 36, उसके बाद आपका आएगा, 150 by 360, तो यह 0 स 0 कैंसल, 15 by 36 है, तो देखो, यह किसके टेबल पे आ रहा है, यह अगर हम 3 के टेबल प इसको कट करते हैं, तो 5 तीजर 15 और 12 तीजर 36 है, कितना आगया, 36, यह आगया, ठीक है, इतना आएगा, 5 by 12, ओके, यह आपका क्या आगया, फ्रेक्शन में आगया, अब हम क्या करेंगे, इसका सेंट्रल एंगल फाइंड करेंगे, क्या फाइंड करेंगे, क्या फाइंड कर तो देखो हमारा क्या आएगा यहां से इस एंडरल अगर अपने अंगल करेंगे तो 1 4th पार्ट किसका है? समर का है तो टोटल हमें कितने डिगरी का लिएना होते है? 360 का तो यहां से अगर हम इसका फाइंड करेंगे तो यह कितना आएगा? 90 डिगरी तो इसका हम फाइंड करेंगे तो 1 by 3, 360 यह कितना आएगा आपका? 120 डिगरी आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका एंसर आजाएगा तो 5 by 12 का कितना आएगा? 360, 360 से मल्टिप्लाई की हो गया इसका हमारे पास कितना आपका पाइचार पुरा 360 डिगरी का होता है तो यह आपका आगया 150 डिगरी यहां तक आपको कोई प्रोब्लम नी होगी? समझ में आगया अच्रे से कैसे किलिए हमाने? तो बेटा यहां तक आपका यह solve हो गया अब हम करेंगी इसकी questions को solve तो first question है which season got the most vote? सबसे ज्यादा votes किसको कही है? कौन से season को? तो आपको पता है किसको गई है? winter को तो first question का आपका answer क्या होगा? winter, second आपका है find the central angle of the sector, each sector, central angle हमने find कर लिया, यह आपका क्या है? second का answer first का आपका answer, winter, okay? उसके बादा आपका third, third में क्या करना आपको? draw a pie chart to show this information, इस information को show करने के लिए हमें pie chart draw करना है तो उसके लिए यह से मैं आपको पताया है? कैसे करेंगे? आपको इस तरह के से circle draw करना है, क्या करना है? circle draw, okay? circle draw करना है, अब आप क्या करोगे? सबसे पहला हमारा क्या है? summer, यह आपका center point हो गया, अब हमें क्या करना है? इसका summer, summer में हमें कितने number of words है, कितना part है? 90 degree, कितना बना रहा है? 90 degree बना रहा है तो यह आपका सिधा बिलकुल यहां तक जाएगा, बहुत ऊपर जा रहा है, यह आपका जाएगा यहां तक, okay? यह आपका क्या होगा? summer, क्या होगा यह? summer, कितना? 90 degree, okay? उसके बाद हम क्या करेंगे? इसका rainy निकालेंगे, अब जहां पर summer खतम हुआ है, वहां से start करना आपको, जहां पर summer खतम हुआ है, कितना find करना आपको? 120 degree, तो यह आपका क्या है? 0 से start है, तो यहां से 120 काहां बन रहा है, यहां पर बन रहा है, चिक है? तो आप इसको draw करते यहां पर आपको draw करना है, यहां पर आपको draw करना है, यह आपका हो गया? 120 degree, यह किसका हो गया? rainy season का, उसके बाद हमारा last जो बचा है, यह आपको देख ले ना, इसको यह आपका 150 का ही बनेगा, तो यह बिल्कुल सही बन रहा है, यह कितने का बन रहा है? 150 degree का बन रहा है, तो यह किसका बन रहे है, विंटर का बट रहे है, ओके, तो यह आपका था पाई जोगा,